Welcome to ABC Campus. आज हम CAF 5 FAR2 के सब्जेक्ट का पास्ट एग्जाम एनालिसिस कर रहे हैं आटम 2022 की अटैम्प्ट तक, और दो एंगल से हम एनालिसिस करेंगे, एक चैप्टर वाइज एनालिसिस, दूसरा एनालिसिस हमारा होगा वेटेज ग्रिड के हिसाब से। तो ये टॉप जो चैप्टर वाइज एनालिसिस हमारे सामने है, इसमें आप देख रहे हैं कि हमने मॉडल पेपर स्प्रिंग 2022, आटम 2022 इनको अकॉर्डिंगली लिस्ट किया और फिर इससे एक एवरेज भी कैलकुलेट की है। तो सबसे ज़्यादा जो हम देखते हैं कि जो टॉपिक्स एग्जामिन हो रहे हैं उसमें कंसोलिडेशन से ज़्यादा मार्क्स सेट हो रहे हैं, इनकम टैक्सेस से तो सबसे ही ज़्यादा हो रहे हैं, लीजेस और IFRS 15 revenue from contracts with customer. So ये चार टॉपिक्स ऐसे हैं जो सबसे ज़्यादा जो है टेस्ट किए जा रहे हैं। लेकिन जो चीज़ और इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि अगर आप ओवरऑल नोट करें तो कोई भी टॉपिक अमूमन ऐसा नहीं है जो बिल्कुल इग्नोर किया जा रहा हो। इवन ये जो हमारे पास प्रेजेंटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, इसमें अगर हम देखें तो डायरेक्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने का कोई क्वेश्चन नहीं है, लेकिन असल में दूसरे क्वेश्चंस के अंदर कहीं पर जो एक्सट्रैक्ट्स मांग लिए जाते हैं या कोई इम्पैक्ट मांग लिया जाता है तो समहाउ हम इसकी नॉलेज भी कहीं ना कहीं इस्तेमाल कर रहे होते हैं, ऑल्दो डायरेक्टली एग्जामिन नहीं हो रही। तो कुछ टॉपिक्स जो हैं वो कम टेस्ट हो रहे हैं, कुछ ज़्यादा टेस्ट हो रहे हैं और अक्रॉस द अटेम्प्ट फ्यूचर में ये चेंज भी हो सकता है। तो जो टॉप फोर टॉपिक्स हैं जो अभी तक का एनालिसिस है चैप्टर वाइज, उसमें चैप्टर 12, चैप्टर बेसिकली से 12 एंड 13 कंबाइन कहना चाहिए, तो ये सबसे ज़्यादा, उसके बाद इनकम टैक्सेस और फिर लीजेज और फिर IFRS 15 रेवेन्यू। इसी तरीके से अगर हम वो टॉपिक्स हाईलाइट करें जो कि बहुत कम अमाउंट, कम मार्क्स के लिए अभी तक एग्जामिन हो रहे हैं, तो वो टॉपिक हमारे पास बनते हैं एग्रीकल्चर। लेकिन एग्रीकल्चर इससे पहले ज़्यादा मार्क्स का भी टेस्ट होता रहा है, 8 मार्क्स के क्वेश्चन भी उस पर आए हैं पूरे पूरे। फॉरेन करेंसी ट्रांजेक्शन्स, लेकिन स्टिल ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। ऑपरेटिंग सेगमेंट, इस पर भी 2-3 बार 8 और 7 मार्क्स के क्वेश्चन आ चुके हैं। एथिकल इश्यूज और जो है प्रेजेंटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। अब प्रेजेंटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट के इस एनालिसिस के ऊपर हमें नहीं जाना चाहिए फ्यूचर प्रिपरेशन करने के लिए, क्योंकि एक ही अटेम्प्ट में इस पर इवन 20 मार्क्स का क्वेश्चन भी सेट हो सकता है चैप्टर 10 और 11 पर मिलाकर। सो, ये जस्ट एक एनालिसिस है ताकि आप इवेल्युएट कर सकें कि पेपर के जो ट्रेंड्स हैं वो क्या हैं। और मैं ये समझता हूँ कि इसमें सबसे इंपॉर्टेंट लेसन तो ये है कि हम ये नोटिस करें कि हर टॉपिक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर टॉपिक किसी ना किसी टाइम पर कम या ज़्यादा का एग्जामिन हो रहा है। अब हम देखते हैं कि किस हद तक वेटेज ग्रिड को फॉलो किया जा, जाता है और उसका एनालिसिस देखते हैं।
तो वेटेज ग्रिड वाइज एनालिसिस जो है वो ये है कि तीन, अ, वेटेज ग्रिड हैं सिलेबस में। प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो कि चैप्टर 10, 11, 12 और 13 बनेगा, ये चार चैप्टर्स हैं, इन पे वेटेज ग्रिड है 25 से 35 की। और अगर हम नोटिस करें तो ये ग्रिड, अ, जो है वो फॉलो की गई है तमाम अटेम्प्ट्स के अंदर और एवरेज पे भी, इन ऑन एवरेज भी ऑब्वियसली इस वजह से फॉलो हो रही है। अगर हम देखें फिर second, uh, area Accounting for, uh, non current asset, इसमें चैप्टर 1 IAS 38, चैप्टर 3 एग्रीकल्चर, चैप्टर 5 हमारा है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स पर और चैप्टर 6 लीजेस। तो ये भी 25 से 35 की रेंज में इसकी वेटेड है, अ, वेटेड, अ, ग्रिड है। और इस पर भी अगर हम नोटिस करें तो इसको फॉलो किया गया है 28, 31, 26 और एवरेज ऑब्वियसली फिर फॉल कर रही है इसके अंदर। फिर जो हमारे पास लास्ट सेक्शन है वेटेज ग्रिड में वो 6 चैप्टर्स पर है, जिसमें IAS 10 और 37 IFRIC 1 included, IFRS 15, IAS 21, income taxes IAS 12, IFRS 8 operating segment और ethical issues in Financial Reporting chapter 14। ये इसकी ग्रिड की वेटेज ज़्यादा है बाकियों की निस्बत 35 से 45, और इसको भी अगर हम नोटिस करें तो फॉलो किया गया है 41, 40 और 45, तो एवरेज 42 पर आ रही है। तो सबसे ज़्यादा ऑब्वियसली ये चैप्टर भी ज़्यादा बनते हैं, 6 चैप्टर्स हैं तो इनसे इसकी ग्रेड भी ज़्यादा है और इससे एग्जामिन भी ज़्यादा हुआ है। तो FAR2 में हम नोटिस कर रहे हैं कि थ्रू आउट, अ, जो है वेटेज ग्रिड को प्रॉपरली फॉलो किया जा रहा है और उसके मुताबिक ही पेपर सेट किया जा रहा है। तो इसको आप अपनी पेपर की प्रिपरेशन में प्लानिंग करते हुए इस्तेमाल कर सकते हैं कि किन टॉपिक्स को आपने ज़्यादा फोकस करना है और किस हिसाब से आपने अपनी प्रिपरेशन को लेकर चलना है। That's all for today, have a good day.